वर्क वाले गले को तैयार करने के लिए सबसे पहले अस्तर का जो शोल्डर होता है उसको सूट के शोल्डर के साथ हमें अटैच कर लेना है। उस पर एक सीधी सिलाई लगा लेनी, जैसे यहाँ पर मैंने लगाई हुई है। इसके चारों ओर सिलाई लगाने से पहले हम एक बीच में सिलाई लगाएँगे सेंटर में, ताकि हमारे दोनों फैब्रिक एक साथ रहे, इधर उधर ना हो। सेंटर सिलाई लगाने के बाद हम इसके साइड में सिलाई लगाएँगे। सिलाई हमें फिनिशिंग के साथ लगानी है। सिलाई लगाने के बाद हम इसके अंदर का जो फैब्रिक है उसे हम कट कर देंगे, कुछ इस तरह से। उसके बाद हम इसमें क्रॉस कट करेंगे, ताकि जब हम इसे फोल्ड करें अंदर की तरफ तो हमारी अच्छी फिनिशिंग आए। इस तरह से इस फैब्रिक को पलट देना है। उसके बाद जो हमने शोल्डर जॉइंट किए थे दोनों के एक साथ, अब हम उनकी सिलाई को हटा देंगे। सिलाई हमने हटा ली है। अब उसके बाद इस तरह से इसे फोल्ड कर देंगे, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। जो अस्तर का फैब्रिक है वो हमें अच्छे से अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है और उसके ऊपर हम एक सिलाई लगा लेंगे। सिलाई हमें यहाँ पर फिनिशिंग के साथ लगानी है। इस सिलाई के कंप्लीट होने के साथ साथ हमारा नेक भी बनके रेडी हो चुका है। वीडियो में आप देख सकते हैं कि कितनी फिनिशिंग के साथ हमारा नेक बनकर तैयार हुआ है। इसी तरह की और जानकारी जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।